हेग गाइज आज मैं आपको बताऊंगे मेरे गाउं के अंदर पीजा बिना भी कोई समान के घर केवल कीचन के समान से केसे बना कर तैयार किया जाता है गाउं में बिल्कुल इसी तरह से पीजा बना कर तैयार किया जाता है क्योंकि गाउं में ये पीजा वाला कोई भी समान मिलता है फिर भी बच्चों को इस तरह से बना कर खिलाया जाता है तो आप भी इस तरह से एक बार बना कर ट्राइ जरूर करें और आप कमेंट बोक्स में बताई ये कैसा लगा आपको सर्व पर्था हम कच्याम ले रेंगे कच्याम को अच्छे से पाने में उबाल कर इसकी एक जगह चटनी इकटी कर लेनी है चटनी को इकटा करना है और यही मैं पीरजा सोस की जगह पर एड़ करूँगी तो सारी चटनी को इसी तरह से एक जगह इकटा कर लेना है और दीरे दीरे कर लेना इस छिलकों का काम में नहीं लेंगे चिलके फैंक देंगे या आप कोई आने रिश्पी बना सकते हो तो मैंने सारी चटने को बना लिया है और ये कुछ ग्योंग का आटा है जो नॉर्मल हमारे सभी के गरों में मिल जाता है रोटिया बनाते हैं उनी से बचा कर मैंने बना कर रखा था तो इसकी एकलोई बना लेंगे और इसे भी रोटी की तरह अच्छे से बेल लेंगे इस तरह से चकरा उल बेलन के साय त sesे इसको बेल लेंगे पीज़ा को तो इसकी लंबाई आप अपने इसाब से रख सकते हो छोटा बड़ा भी से बना सकते हो तो इस तरह से मैंने बना लिया है और इसके मोटाई कुछ इतनी रखी है आपको दिखाई दे रही होगी देखिए तो यह रोटी बनकर अच्छे से तयार हो चुकी है अब मैं यहाँ पे कुछ ले लूँगी जो पीजा को सजाने के लिए सब्जियां आप भी इन में से कुछ ले सकते हो और इसके साथ यह आपको चीएगा एक उबला हुआ अलू उसको भी ले लेना है और जो आपने तववा लिया है इसके उपर थोड़ा सा ओय लगा दे फिर आप उसे गे चूले के उपर रख दे गरम होने को आपको इसे बहुत ज़्यादा गरम कर लेना है हाँ से इस तरह देख सकते हो आपको गरम लगे तभी उसी स्टेज के अंदर आपको इसके उपर रोटी को डाल देना है तो मैं इसको अच्छी तरह से गरम कर लूँगी उसके बाद गिस को करेंगे बंद क्योंकि गरम गरम तभवे के ऊपर इसे पका लेंगे कम से कम इसे चार से पांच मिनिर तक अच्छी से गरम कर लेना है आपको इस तभवे को तो मैं फिर से देखती हूं कि यह गरम हुआ है नहीं इस तरह से आप अपना एक रहत रख कर गरम महसूस कर सकते हो यह दि आपको गरम लगे तो आप उस तभवे पर पीजा रोटी को डाल दे तो मैंने याँ पर रोटी को डाल दिया है और यह रोटी फूले नहीं इसके लिए आपको एक मेगी जो नूडल्स खानेवाला चममच होता है उससे आपको इस तरह से छेट कर देनी है तो पूरी रोटी पर इसी तरह से आपको छेट करनी है जिसे यह रोटी अच्छे से सि तो मैं पूरी रोटी पर इसी तरह से चीत कर दूँगी और एक साइड से आपको रोटी को पका लेना है तो मैंने अब पूरी रोटी पर चेत कर दिया है और ये अभी पकी नहीं है थोड़ी देरी से और रहने देंगी इसी तरह से यह अच्छे से पक जाएगी तब उसको उल्ट फेर कर देना है क्योंकि यह रोटी काफी मोटी है तो इसे अच्छे से सेटना है कच्छा बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए उससे पहले आप इसके उपर गड़ बैटरी या दे सेगी ओयल कुछ भी एड़ कर सकते हो जिसमें आपको पीजा बनाना है वो एड़ करते है ताकि इसका टेस्ट अच्छा आजाए रोटी वाला टेस्ट बिल्कुल भी नहीं रहे तो मैं यहां पर जो आजस्यम कंपनी का ओयल होता हूँ उसको एक्ट कर दिया है और इसे नीचे से हुटा लेंगे थोड़ा सा ताकि यह चिपके नहीं और थोड़ी देर इसे और पकने देती हैं एसे ही तो अब यह अच्छे से पक चुका है और मैं इसे पलड़ दिया है तो जो पकी हुवी साइड है इसके उपर ही हम यहां पर लगा देंगे पीजा सोस अगर आपके पास पीजा सोस है तो आप यहां पे लगाते ओने है तो आप टमाटर से पीजा सोस भी बना कर घर में तयार कर सकते हो लेकिन मैं यहां पे लगाऊंगा कच्छे आम के चटनी जो मैंने बना कर रखी थी उसको तो पूरी रोटी पर इस तरह से गच्छे आम की चटनी लगा कर रख देंगे क्योंकि इस चटनी का टेस्ट खटा मेश्टा दोनों ही होता है और इस चटनी से काफी अच्छा भी लगता है क्योंकि पीजा सोस वाला तो जो टोमाटर का सोस होता है उसकी चटनी तो कभी भी बनाई जा सकती है लेकिन कच्छे आम की चटनी नहीं बना सकते तो अब मैं कच्छे आम सही से करूंगी और अगर आपके पास पीजा सोस हो तो आप उसे चटनी के उपर एड़ कर दे यदि आपके पास पीजा सोस भी नहीं हो तो आप इसके उपर जो किसान केचप आता है उसे एड़ कर सकते हो तो मैं यहापे किसान केचप को भी एड़ कर दूंगी और पूरी रोटी के उपर इस तरह से फैला दूँगी तो इस तरह से सारे रोटी के उपर एच्छे आराम से लगा देना है आपको किसान केचप इसका टेस्ट काफी अच्छा भी होता है, खाने में टेस्ट भी अलग जरूर आईगा तो इसी तरह से मैंने पूरी रोटी के उपर किसान केचप को लगा दिया है अब क्या करेंगे जो सबजिया आपको एड़ करनी है उन सबजियों को भी अच्छे से किसान केचप के उपर सजा दे तो मैंने सरुब पर तम्याँ पर प्याज को सजा दूँगी उसके बाद आपने जो टमाटर लिया उसको भी इस तरह से सजा दे तो मैंने सारे टमाटर और हरी मेच्चियों को भी बीज बीज के अंदर अच्छे से सैट कर दूँगी और मैंने कुछ अनार के दाने लिए उसको भी एड़ कर दिया है अब हमारी पास चीज है नहीं तो हम यहां पी क्या डालेंगी एक उबला हुआ आलू इसे भी आप इस तरह से ग्रेट करकर डाल दे जैसे चीज को डालते हैं ठीक वेसे ही आपको उबला हुआ आलू इस तरह से पूरे पीर्जा स्वे जो पीर्जा है इसके उपर आपको डाल देना है और आपको ये काम फटा फट से करना है वयरना ये रोटी नीचे से जलबे सकती है या आपके इसको बंद कर दे थोड़ी देर इसके उपर भी मैंने यहाँ पे चटनी जो कच्चियाम की चटनी है उसको थोड़ा थोड़ा रख दिया है फिर तब्वे को उपर से बंद करके इसे थोड़ी देर पका लेंगे देखे अभी अच्छी तरह से पक कर पीजा बन कर तयार हो चुका है तो देखे बनने के बाद आपको इस तरह से आपको यह दिखाई देगा तो मैं यहाँ पे प्लेट के अंदरी से प्रोश्ट दूँगी तो यह बन कर तयार हो चुका है तो चलिए पीजा को अच्छे से कटिंग कह लेती है तो यहाँ पे रखने के बाद आपको इस तरह से लग रहा है और पीजा को मैं यहाँ से कट कर दूँगी और यह रोटी का पीजा है तो थोड़ा सा टाइट रहता है लेकिन अराम से कट भी हो जाता है तो मैं आपको यहां से थोड़ा सा कट करकर दिखा रहे हूं देखी इस तरह से यह बनकर त्यार हुआ है जो उबला हुआ आलू है वह भी अच्छे से सैट हो चुका है और इसका टेस्ट भी बिल्कुल वेसा ही आएगा जो मार्केट के अंदर आपको पीजा मिल था उसी तरह पेश्ट होता है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक से जुरूर करें अगर आप चेनल पर भी नए हो तो चेनल को सस्क्राइब कर दे ताकि अगले वीडियो आने वाले की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे पूरा वीडियो ने देखने के लिए थैंक्यू शो म अगरो के आपको पर वीडियो एले तेखने के ट तो आ आएपको मिलते हैмовर ऑले कि आले के रहे टा पर खंएड़ हैंक्यो आपको जगले की जबाएदक highway ने रहे होता है अगरे आपको या कि ला एण षा रहेए आँए अगर